और फ्रेंड, एक बार फिर से स्वागत है आपका। फ्रेंड्स, 11 bipartite settlement को साइन हुए छः महीने करीब बीत गए, उसके बाद भी अभी किन किन मुद्दों पे कंफ्यूजन जारी है। Family Pension अभी अप्रूवल नहीं हुआ, NPS कंट्रीब्यूशन 14% अभी अप्रूवल नहीं हुआ। और इस बारे में आरटीआई द्वारा एक रिप्लाई में ये कहा गया कि मिनिस्ट्री ने कहा, डिफेंस DFS ने कहा कि ये under process, under process up to this time not, नहीं पता। इसके साथ साथ प्रिविलेज लीव का encashment, आपको याद होगा कि इस बाइपार्टाइट में एक नया इंट्रोडक्शन हुआ था कि 5 डेज और 7 डेज लीव, 7 डेज का प्रिविलेज लीव का encashment किया जाएगा और ये 1 जनवरी 20 से लागू होगा। लेकिन फ्रेंड्स, एक जगह उस सेटलमेंट में BPS में लिखा था कि it will be impact from the first November, first November 20, जिसकी वजह से ये कंफ्यूजन क्रिएट हुआ और कुछ बैंकों ने इसका पेमेंट अभी तक नहीं किया है। इस बारे में यूनियन की तरफ से फिर आईबा ने क्लेरिफाई किया कि नहीं, ये 1 जनवरी 20 से ही लागू होगा, यानी कि जो एम्प्लॉइज सर्विस में हैं और उनकी उम्र 55 साल से कम है at the date of encashment, और वो किसी भी उस साल में कैलेंडर ईयर में किसी भी त्यौहार पे 5 डेज का encashment ले सकते हैं। और जो व्यक्ति रिटायर हो चुके हैं या जिसका उम्र 55 साल हो चुका है वो 7 डेज का। और Retirees के लिए ये क्लियर कट गाइडलाइंस था कि 1 जनवरी 20 से लेके अक्टूबर 20 के बीच में जो व्यक्ति रिटायर हुए हैं और उनका 240 डेज के बाद अगर छुट्टी बचती है तो उन्हें 7 डेज का encashment कर दिया जाए। AIBA clarification on PL encashment of 7 days those who retired between January 20 to January 20 to October 20, अगर वो रिटायर हो चुके हैं तो उनको encashment 7 डेज का encashment मिलना है। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ स्टाफ वेलफेयर स्कीम की बात आती है। Staff welfare fund in public sector bank need for revision, इस बारे में एक पत्र AIBA ने लिखा हुआ है DFS को एक क्लेरिफाई करने के लिए कि जो कंडीशंस पहले लागू थे बैंक merger के बाद कंडीशंस चेंज हो गए हैं, इसलिए staff welfare fund का अमाउंट बढ़ाया जाए। आपको पता होगा कि पहले Banks are permitted to allocate 3% of the net profit to, of the banks toward the fund with ceiling there under for the different categories of bank. यानी कि 3% प्रोवाइडेड सर्टेन सीलिंग्स बैंक अपने स्टाफ वेलफेयर पे खर्च कर सकता है। उसके हिसाब से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को 100 crore rupees and banks with business mix of more than rupees 3 lakhs crore and more than 30,000 staff 25 crore rupees. तीसरा कंडीशन था कि bank with business mix of more than rupees one lakh fifty thousand crore and more than twenty thousand staff is rupees twenty crore और अदर PSB में 15 करोड़। लेकिन merger के बाद से बैंक के जो स्टाफ थे, जैसे पंजाब नेशनल बैंक में 71,000 स्टाफ थे, वो बढ़ के वन लाख सेवन थाउजेंड हो गए। केनरा बैंक में 58,000 स्टाफ थे, वो बढ़ के 92,000 हो गए। बैंक ऑफ बड़ौदा में पहले 55,000 स्टाफ थे, जो merger के बाद 84,000 हो गए। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में 37,000 स्टाफ थे, जो बढ़ के 77,000 हो गए। और इंडियन बैंक में 23,000 स्टाफ थे, वो बढ़ के 43,000 हो गए। फ्रेंड्स, इन सबको मुद्दों को देखते हुए AIBA ने DFS से मांग की है कि in view of the increase total number of employees, the per capita allocation of staff welfare schemes will be reduced if the total allocation is not adequately increased. Hence, there is a need to suitably amend the guidelines and increase the ceilings for allocation to the staff welfare scheme. अगर समय रहते DFS इसको बढ़ा देता है तो staff welfare scheme का फंड बढ़ जाएगा और हमारे स्टाफ को इसके बारे में कुछ जो फैसिलिटीज़ बैंक वाइज अपने बैंक स्टाफ को देती है वो हो जाएगा। और अगर ये बढ़ता है तो वैक्सीनेशन के लिए भी जो कोविड वैक्सीनेशन के लिए भी जो फंड्स होगा बैंक इसमें से यूटिलाइज कर सकती है। इसलिए ये आवश्यक है कि जब merger हुए एक साल व्यतीत हो गए हैं तो ये क्राइटेरिया जो 3% of net profit plus certain provided the ceiling लगाई गई हो उसको हटा के बैंक DFS द्वारा बैंक के स्टाफ फंड का एलोकेशन शीघ्र बढ़ा देना चाहिए, ताकि staff welfare scheme में स्टाफ के जो वेलफेयर स्कीम्स हैं उसमें बैंकों को कर्टेलमेंट ना करना पड़े और उन्हें स्टॉप ना करना पड़े। Thank you friends, thank you.